हेलो फ्रेंड्स, scoreshala के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज class 11 के ip में हम डिस्कस करने वाले हैं अपने एक और नए टॉपिक को लेकर के। तो दोस्तों, आज का जो अपना टॉपिक है वो है variables और साथ में उसमें वैल्यूज को कैसे आप असाइन करते हैं, तो मतलब variables एंड असाइनमेंट्स, ये हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको कह चुका हूं कि जब कभी भी आप अपनी वैल्यूज को इनपुट करवाते हैं तो वो वैल्यूज हमेशा आपके किसी Variable में आके स्टोर होती है। मैंने आपको बताया भी था दोस्तों कि जैसे मैं कहता हूं कि x equals to ten, y equals to twenty, इसका मतलब क्या हो गया दोस्तों कि x जो Variable है उसमें 10 की जो वैल्यू है, मतलब 10 जो है वो आपका स्टोर हो रहा है x में, ऐसे ही y के अंदर स्टोर हो रहा है 20। तो दोस्तों यहाँ पर x और y क्या है, देखिए कुछ दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में बात करें जैसे C है, C प्लस प्लस है, जावा है और दूसरी और भी अगर हम बात करते हैं अलग-अलग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, तो दोस्तों उसमें आपके पास Variable एक टाइप का कंटेनर होता है। हालांकि ये लाइन मैं यहाँ पर भी यूज कर सकता हूं कि जो आपके पास में variables होती हैं वो आपके पास एक टाइप के कंटेनर होते हैं क्योंकि उसमें आप वैल्यूज को स्टोर करते हो। लेकिन दोस्तों Python में क्या होता है आपके पास में कि जो variables होती है वो एक्चुअल में एक टाइप का रेफरेंस है। जैसे मैं कहता हूं x इक्वल्स टू टेन, तो दोस्तों इस केस में क्या हो रहा है, कहीं पर आपके पास 10 स्टोर है और x उस Variable, x जो Variable है वो उस लोकेशन को पॉइंट कर रहा है, सिंपल सा। तो यहां पर हम लोग क्या बोल सकते हैं कि Variable आपके पास एक टाइप का रेफरेंस है। और अगर आप चाहें तो ये भी कह सकते हैं कि आपके पास जो variables होती है वो एक टाइप का कंटेनर होता है जो किसी वैल्यूज को अपने में स्टोर करके रखता है। ठीक है, तो इन सभी चीजों को मैं आपको एक एक करके बताने वाला हूं। मतलब ये जो पर्टिकुलर वीडियो है ये अपने पास variables, उसके असाइनमेंट्स, टाइप ऑफ variables, इनके ऊपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं variables और असाइनमेंट्स के बारे में कि Variable आखिर आपके पास है क्या। अब variable in Python represents named location. देखिए मैं आपको अभी यही कह रहा था कि यहाँ पर आपके पास में Python में हम लोग क्या कह सकते हैं कि जो हमारी variables है वो क्या है, आपके पास एक नेम्ड लोकेशन है, एक लोकेशन जहां पर आप अपनी वैल्यूज को स्टोर करते हैं, उसका एक आपके पास नेम है that refers to a value and whose values can be used and processed during program run. जब आपका प्रोग्राम रन होता है तो दोस्तों आपकी जो वैल्यूज है वो किसी variables में स्टोर होती है और उसके बाद आप उसको यूज कर सकते हैं। इसी तरीके से जैसे कि एग्जांपल है दोस्तों, मेरे पास एक Variable है जिसका नाम क्या है, नेम, जिसमें मैंने इक्वल्स टू ऑपरेटर को यूज किया, इक्वल को, और उसके बाद दोस्तों मैंने यूज किया है डबल कोट्स को। आप चाहें तो डबल कोट्स यूज कर सकते हैं, आप सिंगल कोट भी यूज कर सकते हैं और इसके बीच में आप कोई भी एक स्ट्रिंग डाल सकते हैं। लाइक दोस्तों मैंने लिखा नेम इक्वल्स टू स्वाति, तो स्वाति क्या है दोस्तों, अपने पास यहाँ पर एक स्ट्रिंग है, कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर्स है, उसको मैं स्टोर कर रहा हूं, इसलिए मैं क्या यूज कर रहा हूं, डबल कोट्स। इसी तरीके से दोस्तों अपन ये कर सकते हैं लाइक एज, एज क्या है, एज इक्वल्स टू 19। इसका मतलब है दोस्तों कि कहीं पर 19 स्टोर हुआ है और उस लोकेशन को पॉइंट कौन कर रहा है दोस्तों, अपने पास Variable एज।
ऐसे ही अगर मैं कहता हूं मार्क्स, मार्क्स इक्वल्स टू 97, तो दोस्तों कहीं पर 97 स्टोर है और उस लोकेशन को पॉइंट कौन कर रहा है, अपना मार्क्स। तो ये नेम एक अलग Variable है, एज एक अलग Variable है, मार्क्स जो है आपके पास ये एक अलग Variable और उनकी वैल्यूज किसी में स्ट्रिंग स्टोर है, किसी में आपके पास इंटीजर वैल्यू स्टोर है, आप चाहें तो फ्लोट वैल्यू स्टोर कर सकते हैं और दूसरी भी कोई भी टाइप, जैसे लिस्ट स्टोर करना चाहते हैं आप, टपल बनाना चाहते हैं आप, डिक्शनरी क्रिएट करना चाहते हैं आप, सेट्स बनाना चाहते हैं, किसी भी टाइप की वैल्यूज को दोस्तों आप स्टोर कर सकते हैं अपने variables में। तो variables क्या है, जिससे कि आप उस वैल्यूज को अपने कोड में एक्सेस कर सकें। जैसे दोस्तों आप लोग कई बार इंस्टाग्राम, फेसबुक और दूसरी वेबसाइट जब आप लॉगिन करते हैं तो आपसे आपका नेम या आपका यूजर नेम और पासवर्ड पूछता है। तो दोस्तों उस टाइम पर आपने वो जो वैल्यू डाली है वो कहाँ स्टोर होती है, किसी Variable के अंदर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट अगर अपन बात करते हैं तो variables कैसे क्रिएट करते हैं। देखिए कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, जैसे मैं आपको बार बार कहूंगा, मैं कंपेयर करता हूं, है ना, क्योंकि जब मैंने स्टार्टिंग में आपसे कहा था कि Python जो है वो C, C plus plus, Java इन लैंग्वेजेस के अकॉर्डिंग अगर अपन कंपेयर करें तो ये बहुत ईजी है। इसलिए मैं दोस्तों बार बार यहाँ पर कंपेयर करता हूँ C, C plus plus, Java और ऐसी कुछ दूसरी प्रोग्रामिंग के साथ। तो दोस्तों रीजन बस यही है कि आपको ये पता चले कि यहाँ पर ये कितना ईजी है। देखिए सी में या सी प्लस प्लस में या जावा में दोस्तों हमें क्या करना होता है, पहले अपनी Variable बनानी होती है, उसका टाइप भी बताना होता है, जैसे इंटीजर एक्स। तो आप दोस्तों एक्स नाम की Variable में इंटीजर के अलावा दूसरा कोई भी टाइप का डेटा स्टोर नहीं कर सकते। अगर आप बोलते हैं दोस्तों आपके पास एक कैरेक्टर टाइप की Variable है तो आप दूसरा कोई टाइप स्टोर नहीं कर सकते। और आपको Variable दोस्तों यूज करने से पहले ही क्रिएट करनी होती है, सबसे बड़ा इशू ये है। तो यहाँ Python में अपने पास क्या है कि आप सीधे सीधे लिखिए Variable का नाम और उसमें वैल्यू क्या असाइन करनी, बस आपको इतना बताना है, आपकी variables क्रिएट हो जाएंगी। अगर आपने कोई Variable क्रिएट नहीं करी है दोस्तों और अगर आप फिर भी उसको यूज कर रहे हैं, जैसे मैंने अभी नेम में स्वाति लिखा, अगर दोस्तों अपने पास नेम में स्वाति स्टोर है ही नहीं, मतलब नेम नाम की मैंने दोस्तों Variable क्रिएट ही नहीं करी है, और अगर मैं उसकी वैल्यूज को प्रिंट करवाना चाहता हूं तो इसका मतलब है अपने पास क्या आएगी, एक एरर आ सकती है, ठीक है। तो हम यहां पर देखते हैं दोस्तों creating a variable. To create a variable just name that variable and assign the values. जैसे दोस्तों यूजर नेम इक्वल्स टू मैंने लिखा है विनय, तो यहां पर क्या हो रहा है, यू नेम जो Variable है वो अपनी क्रिएट हो रही है और उसके अंदर विनय नाम की वैल्यूज स्टोर हो रही है। तो यहां पर क्या हो रहा है दोस्तों, variable created of string type. यहां पर हमने विनय, क्योंकि दोस्तों ये डबल कोट्स में है तो हमने एक स्ट्रिंग टाइप की variables क्रिएट कर दिया, सिंपल है।
इसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर लिखता हूँ password, password equals to admin one two three. अब एडमिन वन टू थ्री जो है वो collection of characters and integers है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपके पास में कैरेक्टर्स के साथ कोई दूसरा टाइप भी है अगर, तो वो आपके पास में क्या कहलाता है, एक स्ट्रिंग ही है। तो यहाँ पर एडमिन वन टू थ्री अपने आप में एक स्ट्रिंग है और इसको अपने डबल कोट्स में लिखा है। तो दोस्तों पासवर्ड भी क्या है, एक Variable बन गई है और इसमें किस टाइप का डेटा स्टोर हो रहा है, स्ट्रिंग टाइप का। तो यहाँ पर भी variable created of string type. उसके बाद दोस्तों मैं लिखता हूँ रोल अंडरस्कोर नंबर। देखिए एक रूल है, रूल क्या है कि जब variables अपन क्रिएट करते हैं तो उसके बीच में स्पेस नहीं हो सकता, ठीक है। आपको इस चीज को ऑब्जर्व करना है दोस्तों। मैंने लिखा है roll underscore number, roll number को मैं रोल अंडरस्कोर नंबर लिख रहा हूं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया अपने पास में रोल नंबर जो है इसके बीच में अगर स्पेस डालता तो ये Variable मेरी एरर क्रिएट करके दिखाती, ठीक है। तो यहाँ पर ये याद रखना है, कुछ रूल्स हैं, अपन आगे बात करेंगे। इसमें मैंने क्या यूज किया है, अंडरस्कोर, सिंपल सा है, आप केवल अंडरस्कोर यूज कर सकते हैं, दूसरा कोई भी स्पेशल सिंबल्स यूज नहीं कर सकते, ठीक है, variables के नेम में। तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया दोस्तों, टू टू फाइव फोर, ठीक है। तो यहाँ पर एक रोल नंबर है अपने पास और वो किस टाइप की वैल्यूज को स्टोर कर रहा है दोस्तों। अगर मैंने इसके आगे सिंगल कोट या डबल कोट यूज किया होता तो ये क्या बन जाती है, स्ट्रिंग, लेकिन मैंने नहीं किया है इसलिए क्या बन गई दोस्तों अपने पास, इंटीजर। तो ये क्या है, Variable क्रिएटेड ऑफ न्यूमेरिक, यानी कि इंटीजर टाइप की Variable क्रिएट हुई है। अगर दोस्तों अपन परसेंटेज नाम की Variable में स्टोर करते हैं 97.65 वैल्यू, तो ये क्या करेगा, परसेंटेज नाम की Variable बनाएगा और उसका टाइप क्या हो जाएगा दोस्तों, वो टाइप हो जाएगा अपने पास फ्लोट, ठीक है। तो ये रहा आपके पास में Variable क्रिएटेड ऑफ न्यूमेरिक, यानी कि फ्लोट टाइप। क्योंकि दोस्तों फ्लोट क्या होता है, जिसमें पॉइंट के साथ कोई वैल्यू आती है, जैसे 97.23, और अगर सिर्फ 97 लिखता तो दोस्तों ये ऑटोमेटिक उसको इंटीजर टाइप की क्रिएट कर देता, ठीक है। सिंपल है, आई होप ये समझ में आया होगा। उसके बाद दोस्तों अपन बात कर सकते हैं कि Python will internally create label referring to these values. मतलब आपके पास कोई वैल्यू है जिसमें आपने लिखा है 97.8 और दोस्तों इस लो, जिस लोकेशन पे, मतलब आपकी मेमोरी में, आपकी रैम में जिस लोकेशन पे दोस्तों 97.8 स्टोर हुआ है उस लोकेशन का नाम जो है अपन ने रख दिया है सपोज की परसेंटेज। तो मैं लिख देता हूं पीईआर एक Variable है सपोज, ठीक है। तो पीईआर एक Variable है जो 97.8 वैल्यू जहां कहीं पर भी स्टोर है उस लोकेशन का एक नाम रखा है। तो Python will internally create labels referring to this values, okay. Variables are not storage container in Python. ये देखिए मैं वापस कह रहा हूं आपको कि दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस जो होती है दोस्तों उसमें अपने पास क्या होती है, variables हमेशा कंटेनर्स होती है। तो Python में आपके पास ये स्टोरेज कंटेनर नहीं है। ये क्या होते हैं दोस्तों, variables आपके पास लेबल्स होते हैं, जो वैल्यू आपने स्टोर करी है उस लोकेशन का एक नाम होता है केवल, ठीक है।
इसी टाइप से हम लोग देख सकते हैं मल्टीपल असाइनमेंट्स कैसे कर सकते हैं। जैसे अगर मैंने आपको कहा था कि मुझे x के अंदर स्टोर करना है 10, दोस्तों y में भी 10 करना है, z में भी 10 करना है, तो कैसे करें? तो दोस्तों आप सिंपल सा लिख सकते हैं, जैसे मैं लिख रहा हूं a equals to b equals to c। इसका मतलब क्या हो गया कि a में वैल्यू कौन सी आएगी, b वाली, और b में वैल्यू कौन सी आएगी, c वाली, और c में वैल्यू कौन सी आएगी, 10। तो होगा क्या दोस्तों, पहले c में आएगा 10 और जो 10 है वो अपने पास आएगा b में, और जो b में 10 आया वो अपने पास आ गया a में। इसका मतलब है a की वैल्यू, b की वैल्यू और c की वैल्यू तीनों की क्या है, 10 है। एक्चुअल में क्या होगा दोस्तों, कहीं पर 10 नाम की Variable बनेगी, इसका भी नाम आपके पास a हो जाएगा, इसका एक नाम b भी हो जाएगा और इसका एक नाम c भी हो जाएगा। ठीक है, दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस अगर अपन बात करते तो दोस्तों क्या होता है, एक अलग Variable होती जिसमें 10 स्टोर होता और a नाम होता, एक b नाम की Variable में 10 होता और एक c नाम की Variable में भी 10 होता। लेकिन यहाँ पे क्या है, जहां पर 10 स्टोर हुआ है उसका नाम a भी है, b भी है और c भी है। तीन अलग अलग Variable से, तीन अलग अलग लेबल से, या कह सकते तीन अलग अलग रेफरेंसेस हैं आपके पास जहां पर 10 स्टोर हुआ है। मैं आपको आगे बताऊंगा अभी दोस्तों आईडी के थ्रू कि जब अपन ने कहीं 10 स्टोर किया, जैसे a equals to b equals to c equals to 10 लिखा, अगर आप आईडी यानी कि मेमोरी लोकेशन की बात करें, a की चेक करेंगे तो भी वही आएगा, b की वो चेक करेंगे तो भी वही आएगा, c की करेंगे तो भी वही आएगा। अगर दोस्तों आपके पास सबकी वैल्यू एक जैसी है तो आप ऐसे कर सकते हैं, और अगर आपके पास अलग अलग variables में अलग अलग वैल्यूज अगर आप स्टोर करना चाहें और वो भी मल्टीपल variables में मल्टीपल वैल्यूज स्टोर करनी है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं दोस्तों, x equals to sorry x comma y comma z equals to ten. अब देखिए 10 कहाँ जाएगा, x में, 20 कहाँ जाएगा, y में, और 30 कहाँ जाएगा, z में। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, ये भी वैलिड है, ये भी वैलिड है। और अगर आपको लगता है कोई भी टाइप का कंफ्यूजन है तो दोस्तों आप सिंपल सा कर सकते हैं, x इक्वल्स टू टेन जैसे मैंने इधर लिखा, y इक्वल्स टू ट्वेंटी ये भी कर सकते हैं, और z इक्वल्स टू थर्टी आप ऐसा भी कर सकते हो। तो आपको जो सबसे इजी लगे आप वो यूज कर सकते हैं। आई होप दोस्तों ये स्लाइड भी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। इसी तरीके से दोस्तों नेक्स्ट है अपने पास Variable डेफिनेशन में ही हम लोग बात कर सकते हैं कि variables, जैसा मैंने आपको कहा भी था कि दोस्तों Variable जब तक आप क्रिएट नहीं करोगे आप उसको यूज नहीं कर सकते, उसमें क्या आएगी दोस्तों, एरर आ जाएगी। ठीक है, देखते हैं क्या चीज मैं आपको कह रहा हूं। A variable is not created until some values is assigned to it। यानी कि दोस्तों मैं अगर यहां पर एक Variable, ठीक है, क्रिएट कर देता हूं x, तो दोस्तों x नाम की Variable बनेगी ही नहीं, क्योंकि x क्या एक लेबल है। लेबल कब बनेगा, जब आप कोई वैल्यू स्टोर करोगे। होगा क्या, ऐसा होगा दोस्तों, कभी आप 10 स्टोर करना चाह रहे हो तो उसका लोकेशन का नाम आप मेंशन कर सकते हो कि भाई x है।
अगर आपने कोई वैल्यू स्टोर नहीं करी तो दोस्तों x किसको यहाँ पर पर्टिकुलर रेफर करेगा, ठीक है? तो इसलिए ये आपके पास में आ जाएगी एरर और वो आपका वैलिड है। तो इसका मतलब है दोस्तों अगर मैं कहता हूँ प्रिंट x, खाली सीधा सीधा अगर मैं कहता हूँ प्रिंट x और दोस्तों मैंने x नाम की Variable में कोई भी वैल्यू असाइन नहीं करी इस केस में, तो क्या होगा, आपके सामने एक एरर क्रिएट हो जाएगी, एक एरर आएगी। लेकिन अगर आपने ऐसा कर दिया x इक्वल्स टू ट्वेंटी तो इसका मतलब हो गया x में आपने क्या स्टोर किया पहले 25, जहां पर 25 क्रिएट किया वहां पर x नाम के variables को आपने आ, बता दिया है। अगर आप दोस्तों अब करें प्रिंट x तो ये क्या करेगा आपके सामने आउटपुट क्या आ जाएगा इसका 25, जो भी आपका वैल्यू है आपकी वैल्यू उसके अकॉर्डिंग आपको आउटपुट देगा। तो बस कहने का मतलब इतना ही था कि अगर आप कोई Variable क्रिएट नहीं कर रहे हैं उससे पहले अगर आप यूज करें तो दोस्तों एरर आएगी। इसका मतलब है Variable आपको यूज करने से पहले उसको बना लेना जरूरी है। इसी टाइप से दोस्तों नेक्स्ट अब हम लोग यहाँ बात करने वाले हैं अपने डायनामिक टाइपिंग और स्टैटिक टाइपिंग को लेकर के। देखिए कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, फिर से कह रहा हूं, जैसे सी लैंग्वेज में, सी प्लस प्लस में, जावा में आपको पहले बतानी पड़ती है Variable. जैसे मैंने आपको अभी कहा भी था कि अगर एक Variable जिसका टाइप आपने इंटीजर बता दिया है तो आप उसमें इंटीजर वैल्यू ही स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि उस साइज की वैल्यूज जब आप स्टोर करना चाह रहे हैं तो आपने बताया भाई हमें मेमोरी में इतना स्पेस चाहिए। जैसे अगर मैं कहता हूं दोस्तों मुझे फाइव इंटीजर स्टोर करने हैं या टू इंटीजर स्टोर करने हैं या टेन इंटीजर स्टोर करने हैं, तो उन नंबर को स्टोर करने के लिए आपको पहले अपनी मेमोरी को क्रिएट करवाना होता है, ठीक है। लेकिन Python क्या बोलता है, Python और दूसरी और भी लैंग्वेजेस जैसे दोस्तों पीएचपी में भी आप क्या करते हैं कि आप अपनी variables जस्ट आप बताइए उसमें किस टाइप की वैल्यू स्टोर करनी है, उसका टाइप भी बताने की जरूरत नहीं। आप तो ये बोलिए x में 25 स्टोर कर दो, तो अभी दोस्तों क्या हो जाएगा, x नाम की एक Variable बन गई, उसमें 25 यानी कि इंटीजर वैल्यू स्टोर हो गई। अगर आप चाहते हो उसी Variable में कोई दूसरे टाइप की वैल्यू स्टोर करवाना तो आप वो भी कर सकते हैं। जैसे एक बार x में इंटीजर है, फिर x में फ्लोट है, फिर x में स्ट्रिंग है, x में टपल है, x में डिक्शनरी है, x में सेट्स है, कुछ भी आप स्टोर करना चाहते हैं किसी भी टाइप की वैल्यू तो आप कर सकते हैं किसमें, डायनामिक टाइपिंग में। स्टैटिक टाइपिंग क्या होगी दोस्तों, उसमें आपको टाइप भी पहले बताना पड़ेगा एकदम कांस्टेंट, भाई ये ही टाइप आपके पास होगा, दूसरा कोई टाइप आपके पास नहीं हो सकता, ठीक है। तो ये अपन देखते हैं क्या है, Python variables as labelled associated with objects, यानी कि इंटरनल वैल्यूज जो आपके पास है, ठीक है, सॉरी लिटरल वैल्यूज जो आपके पास होती है, यानी कि जो ऑब्जेक्ट जिस टाइप की वैल्यू आप स्टोर करना चाहते हैं वो आप यहाँ क्रिएट कर सकते हैं। तो Python variable as label associated with objects with dynamic typing.
We can assign numeric values in a variable then we can assign string. आप एक बार न्यूमेरिक डाल सकते हैं, देन आप स्ट्रिंग डाल सकते हैं, और अगर आपको लग रहा है तो आप उसमें फ्लोट डाल सकते हो या कोई दूसरा टाइप भी आप उसमें स्टोर कर सकते हो। ठीक है, तो ये बस इतनी सी बात है कि एक बार आपने Variable बनाई, उसमें किसी भी टाइप की वैल्यू स्टोर कर दी और बाद में आप उसको चेंज भी कर सकते हैं। ठीक है, किसमें? डायनामिक टाइपिंग में। लेकिन स्टेटिक टाइपिंग में ऐसा नहीं हो सकता। तो डायनामिक क्या हो गई, एक Variable है जिसको आप किसी भी टाइप की वैल्यूज को स्टोर उसमें करवा सकते हैं। ठीक है, इसी टाइप से इन स्टेटिक टाइपिंग क्या हो गया, data type is attached with a variable when it is defined first and it is fixed programming languages like, है ना, and it is fixed programming languages like C, C plus plus और जावा, इनमें क्या होता है दोस्तों, आपके पास में स्टेटिक टाइपिंग होती है। मतलब आपको लिखना पड़ता है इंटीजर x। अब दोस्तों कहीं पर एक Variable बन गई है x, आगे जाते हुए आप अपने कोड में कह सकते हैं x इक्वल्स टू 15, तो दोस्तों यहाँ पर 15 स्टोर हो जाएगा। ठीक है, सिंपल सी बात करें तो इसमें क्या होता है, पहले आपको Variable का टाइप भी बताना होता है और जो टाइप बता दिया वो वही टाइप रहेगा, बाद में इसमें वैल्यूज आप चेंज नहीं कर सकते हैं। मतलब उस टाइप की वैल्यू रखना चाहें तो ठीक है, दूसरे टाइप की वैल्यूज आप इसमें स्टोर नहीं कर सकते। आई होप दोस्तों ये भी समझ में आया होगा। एक इंपॉर्टेंट कुछ बताना था, वो क्या है कि if a variable is string type you can not apply any mathematical calculations. जैसे अगर मैं कहता हूं दोस्तों एक स्ट्रिंग है और उस स्ट्रिंग में मैं डिवाइड करना चाह रहा हूं किसी डिवाइड बाय 5, तो दोस्तों ये सीधी सीधी बात है, आपके पास क्या आएगी, एक टाइप की एरर। मतलब अगर मैं कहता हूं scoreshala divide by 3, scoreshala divide by 5, तो ये कैसे पॉसिबल है, क्योंकि एक स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग को आप डिवाइड नहीं कर सकते। हाँ, अगर ये नंबर होता, न्यूमेरिक टाइप होता, इंटीजर टाइप होता, तो आप उसको डिवाइड कर सकते थे या कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशंस आप उसमें अप्लाई कर सकते थे। तो यही है, मैंने x में लिख दिया दोस्तों सपोज भावेश, और मैं कहता हूं y equals to x divide by two, तो ये क्या करेगा, एक एरर आपके सामने जनरेट करके देगा। आई होप ये समझ में आया था। टाइप ऑफ variables में अब हम बात करने वाले हैं कि if you want to determine the type of variable, ठीक है, मतलब किस टाइप की वैल्यू अगर आप ये देखना चाह रहे हैं तो उसके लिए आपके पास यहाँ पर एक फंक्शन है। कौन सा फंक्शन है दोस्तों आपके पास, टाइप। टाइप एक फंक्शन है, इसमें आप Variable का नाम बता दीजिए, जैसे टाइप और जो भी Variable नेम है, जैसे टाइप ऑफ ए। तो दोस्तों अगर आपके पास में ए में आपने लिखा है 7, तो ये क्या रिटर्न कर देगा, क्लास इंट। अगर आपने लिख रखा है a इक्वल्स टू 7.5, तो ये क्या रिटर्न कर देगा आपको, क्लास फ्लोट। अगर आपने लिख रखा है a इक्वल्स टू और आपने लिख दिया दोस्तों सेवन कॉमा नाइन, तो यहाँ पर क्या हो गया, ये एक टपल बन चुकी है। अगर आपने कर दिया है a इक्वल्स टू ब्रैकेट में सेवन कॉमा फाइव कॉमा थ्री, तो ये अगर आप चला के देखेंगे तो आपको क्या दिखा देगा, लिस्ट। ऐसे ही आप डिक्शनरी या दूसरा कोई भी टाइप, जो भी आपका टाइप है Variable का, उसका टाइप देखने के लिए आपके पास में क्या है, एक फंक्शन, क्या नाम है उसका दोस्तों, टाइप। टाइप ऑफ जो भी Variable का नाम बताओगे उस Variable का टाइप आपको डिफाइन करके मतलब उसका टाइप जो है वो आपको प्रिंट करके दिखा देगा। अगर आप प्रिंट करना चाहें तो आगे लिख देंगे प्रिंट फंक्शन, सिंपल है। टाइप ऑफ बी करेंगे तो बी का टाइप बता देगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के दोस्तों Variable से रिलेटेड जितनी भी बातें हो सकती थी वो हम लोगों ने आज इस वीडियो में कर ली है। अगला वीडियो दोस्तों मैं आपके लिए लेकर के आने वाला हूं जिसमें हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, इनपुट एंड आउटपुट। इनपुट के लिए क्या होता है, सिंपल सा इनपुट फंक्शन है, लेकिन दोस्तों इनपुट फंक्शंस में भी कितने सारे फीचर्स है वो मैं आपको बताने वाला हूं। और साथ में प्रिंट के लिए भी क्या है दोस्तों, एक सिंपल सा फंक्शन है प्रिंट, लेकिन उसमें भी दोस्तों बहुत सारी वैरायटी है, उसको यूज करने के तरीके कौन-कौन से हैं सारे मैं आपको बताने वाला हूं अपने अगले वीडियो में। तो दोस्तों अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे कि आगे आने वाले सभी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच पाएंगे। दोस्तों दूसरी बात एक और कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं, ये सीरीज आपके लिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होती जा रही है, तो प्लीज दोस्तों कमेंट में आप मुझे जरूर कुछ बताइएगा। वीडियो लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर लीजिएगा। मैं वेट करूंगा दोस्तों आपके कमेंट्स का। मिलते हैं दोस्तों अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.